दोस्तों, आप विराट कोहली और रविचंद्रन अश्विन में से किसको बेहतर कप्तान मानते हो? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच खेले गए एक तरफा मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने किंग्स इलेवन पंजाब को 10 विकेट से करारी शिकस्त दी है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की ओर से पहले गेंदबाजों ने और उसके बाद बल्लेबाजों ने शानदार प्रदर्शन कर अपनी टीम को अच्छी जीत दिलाई है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की ओर से उमेश यादव ने घातक गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में तेईस रन देकर तीन महत्वपूर्ण विकेट अपने नाम किए। लोकेश राहुल और क्रिस गेल का विकेट जल्दी गिर जाने के बाद किंग्स इलेवन पंजाब की पूरी टीम अट्ठासी रन के स्कोर पर ऑल आउट हो गई। इतनी कम स्कोर पर आउट होने के बावजूद रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के दोनों ओपनर बल्लेबाजों ने अपनी टीम को आठ दशमलव एक ओवर में ही जीत दिला दी। वहीं इस हार के बाद किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान रविचंद्रन अश्विन ने विराट कोहली को टीम का सबसे बड़ा हीरो बताया है। दरअसल किंग्स इलेवन पंजाब के कप्तान रविचंद्रन अश्विन का ऐसा मानना है कि भले ही इस मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के गेंदबाजों का शानदार प्रदर्शन रहा हो, लेकिन जीत के असली हकदार कप्तान विराट कोहली ही है। रविचंद्रन अश्विन ने विराट कोहली की कप्तानी को लेकर कहा है कि उन्होंने इस मुकाबले में अपने गेंदबाजों के साथ मिलकर जो रणनीति बनाई है वह यकीनन काबिले तारीफ है। अश्विन ने आगे कहा कि अगर विराट कोहली के गेंदबाज लोकेश राहुल और क्रिस गेल को आउट नहीं कर पाते तो फिर उनके लिए जीत हासिल करना बड़ा मुश्किल हो जाता। हालांकि इस हार के बाद रविचंद्रन अश्विन अपने टीम के बल्लेबाजों से काफी नाखुश नजर आ रहे थे, लेकिन टीम के गेंदबाज भी इस मुकाबले में कोई विकेट हासिल नहीं कर पाए। इसलिए अब देखने वाली बात ये होगी कि लगातार हार से परेशान कप्तान रविचंद्रन अश्विन अगले मुकाबले में किस रणनीति के साथ मैदान पर उतरते हैं।